Hello everyone and welcome to my channel Desified Ummey. PhD में एडमिशन कैसे लें और स्कॉलरशिप यानी कि फंडेड PhD प्रोग्राम्स UK में कैसे सर्च कर सकते हैं, आज इसी बारे में बात करेंगे। आपके साथ कुछ अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगी कि मुझे फुली फंडेड PhD स्कॉलरशिप कैसे मिला था, क्या क्या चीज़ें मैंने की थी, what are the dos and don'ts, सब चीज़ें आज इस वीडियो में मैं कवर करने की कोशिश करूँगी और ये भी बताऊँगी कि PhD का एडमिशन लेना जो है वो कहाँ से बेटर है, आइदर आप पाकिस्तान इंडिया से एडमिशन लेकर आएँ या यहाँ पर UK में आने के बाद आप लोग PhD एडमिशन लें। तो आज इन सब चीज़ों में हम बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो देखें, PhD जो है वो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है अगर आप UK से इसको करते हैं, because UK का PhD पूरी दुनिया में उसको रिकग्नाइज़ किया जाता है, बहुत ज़्यादा उसकी वैल्यू है और बहुत अच्छा PhD कराती हैं यहाँ पर यूनिवर्सिटीज़। तो अगर आप वाकई में इंटरेस्टेड हैं और PhD के बारे में पैशनेट हैं तो मैं आप सबको यही रिकमेंड करूँगी कि आप उसको किसी भी फॉरेन कंट्री से, स्पेशली यूरोपियन किसी कंट्री से आप अपना PhD करें और उसमें भी अगर आपको UK में चांस मिलता है तो ज़रूर उसे अवेल करें। एडमिशन लेने के जो तरीके हैं वो थोड़े से दो तीन डिफरेंट वेज होते हैं जिसके अंदर आप PhD में एडमिशन ले सकते हो। सबसे पहले आपने ये करना होता है कि आपने यूनिवर्सिटीज़ की डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर जाना होता है और वहाँ पर आपने देखना होता है कि PhD में आइदर वो क्या प्रोजेक्ट्स के साथ जो है रिसर्च करा रहे हैं। यहाँ पर ये होता है कि हर यूनिवर्सिटी जो होती है उसकी एक रिसर्च थीम होती है और उसी से रिलेटेड रिसर्च टॉपिक्स के अंदर वो लोग PhDs को प्रेफर करते हैं। तो आपका जो भी सब्जेक्ट एरिया है, जो भी आपका रिसर्च इंटरेस्ट है जिस एरिया में, उस एरिया को लिख के आपने सर्च करना है गूगल में कि इससे मेरे टॉपिक से रिलेटेड PhDs कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में हो रहा है। जब आप इस इनिशियल सर्च के बाद एक लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ निकाल लोगे, चार पांच यूनिवर्सिटीज़ आप अपने टारगेट पे रखो और फिर आप उनमें फर्दर जो है ना वो डिटेल में आप चेक करो कि वो किस किस्म के रिसर्च प्रोजेक्ट्स दे रहे हैं। अक्सर औकात ये होता है कि जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनकी वेबसाइट्स के ऊपर रिसर्च प्रोजेक्ट्स आते हैं, ठीक है, जिसके अंदर एक उन्होंने आपको रिसर्च का टॉपिक दिया होता है, उसका एक ओवरव्यू बताया होता है, समरी बताई होती है। आप वहां से पढ़ते हो, आपको आइडिया हो जाता है कि किस किस्म की रिसर्च ये लोग डिमांड कर रहे हैं। और उसके बाद एडमिशन अप्लाई करने का प्रोसीजर ये होता है कि आपने सबसे पहले एक रिसर्च प्रपोजल लिखना होता है जो कि उस टॉपिक को कवर करता हो। लाजमी नहीं है कि सेम टू सेम उसी टॉपिक पे ही आपने लिखना है। मेजर जो थीम होती है किसी भी टॉपिक की वो कवर होनी चाहिए आपके रिसर्च प्रपोजल में। उसको क्यूरेट आप खुद से कर सकते हो, यानी कि आप उसमें कुछ और वेरिएबल्स डाल सकते हो या उसको कोई और डायमेंशन दे सकते हो, जिस भी चीज़ में आपका इंटरेस्ट हो और जो एक वैल्यूएबल रिसर्च बन सके।
जब आप प्रपोजल लिखोगे तो यूजुअली थ्री थाउज़ेंड वर्ड्स का आपने प्रपोजल लिखना होता है, जिसके अंदर फ़र्स्ट थ्री चैप्टर्स यानी कि आपका introduction including your research rationale के ये रिसर्च जो आप करना चाहते हो उसकी क्या सिग्निफिकेंस है, क्यों ये इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ कवर होती हो रिसर्च के एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स आप ज़रूर बताओ। उसके बाद लिटरेचर रिव्यू उसमें होना चाहिए और साथ में रिसर्च मेथडोलॉजी कि आपकी इंटेंडेड रिसर्च मेथडोलॉजी क्या होगी इस टॉपिक को और इन एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। ये पहले तीन चैप्टर्स आपने बनाने होते हैं, रिसर्च प्रपोजल लिखना होता है। जब आप रिसर्च प्रपोजल लिख लेते हो तो आप उसको जो है वो एडमिशन उस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई करते हो, आप अपना रिसर्च जो प्रपोजल है वो साथ में अटैच करते हो और कुछ दिनों के बाद आपको इंटरव्यू की ईमेल आती है कि आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू जो है वो आधे घंटे से लेकर एक घंटे तक के दौरान के टाइम का होता है। ठीक है, इंटरव्यू के अंदर वो आपसे मे बी कुछ यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे होता है कि वो आपको कहते हैं कि आप फर्स्ट इनिशियल टेन मिनट्स में एक प्रेजेंटेशन देंगे, आप प्रेजेंटेशन देते हो और उसके बाद आपसे क्वेश्चनिंग होती है। जीसीयू के अंदर ये प्रोसीजर नहीं है। जीसीयू में जब मेरा इंटरव्यू हुआ था तो that was one on one interview. उसके अंदर मेरी जो फ्यूचर में जो पोटेंशियल रिसर्च टीम थी, यानी कि मेरे डायरेक्टर ऑफ स्टडीज़, मेरे सेकंड थर्ड सुपरवाइजर्स वो शामिल थे और डीन जो थी हमारी डिपार्टमेंट की वो थी और उन्होंने मेरा इंटरव्यू कंडक्ट किया था। मेरा जो इंटरव्यू था वो 45 मिनट्स का हुआ था, जिसके अंदर उन्होंने मुझसे बहुत सारे सवाल पूछे थे। वो आपसे बेसिकली आपके रिसर्च प्रपोजल के बारे में ही सारे सवाल पूछते हैं, प्रीवियस रिसर्च एक्सपीरियंस पूछते हैं, आपके रिसर्च की चॉइसेस पूछते हैं, आपका रिसर्च में झुकाव किस तरफ है, आइदर आप क्वालिटेटिव रिसर्च में इंटरेस्टेड हो, क्वांटिटेटिव रिसर्च में इंटरेस्टेड हो, किस किस्म के टॉपिक्स पे आपको रिसर्च करना पसंद है, ईच एंड एवरीथिंग वो आपकी नॉलेज चेक करते हैं। आपसे वो ये पूछेंगे कि जिस टॉपिक के ऊपर आपने रिसर्च प्रपोजल लिखा है उसके अंदर मेजर ऑथर्स कौन कौन से हैं, आपने किन किन को पढ़ा है, ठीक है, ये सब चीज़ों का नॉलेज आपको होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई बहुत आसान चीज़ होती है, बहुत आसान चीज़ नहीं है। PhD में एडमिशन लेना is very very competitive and tough. ठीक है जी, तो आपका जब इंटरव्यू हो जाता है वो आपसे फ्यूचर करियर, आपके गोल्स के बारे में भी पूछते हैं एंड then only वो आपको एक या दो दिन में वो आपको फौरन से रिप्लाई बैक कर देते हैं कि इंटरव्यू का आउटकम क्या था और either you are getting a scholarship और a place in the PhD और नॉट. ठीक है जी, तो ये होता है एडमिशन प्रोसेस। बाकी एडमिशन के सारे डॉक्यूमेंट्स, आइल्ट्स वगैरह सब वही होता है जो मास्टर्स लेवल के इंटरनेशनल स्टूडेंट्स लगाते हैं। साथ में सिर्फ रिसर्च प्रपोजल का इसमें एक डिफरेंस आ जाता है बहुत बड़ा, जो कि आपके सारे PhD के एडमिशन को डिफरेंट बना देता है। अब बात कर लेते हैं Scholarships की। तो अगर आपको Funded PhD करनी है तो उसका सबसे आसान तरीका ये है कि आप UK के अंदर पहले मास्टर्स करें, ठीक है, आप अपनी फील्ड में मास्टर्स करें और मास्टर्स में जब आप थीसिस करते हो तो थीसिस आपने अपना बहुत अच्छा लिखना है और कोशिश करनी है कि आपको उसमें डिस्टिंक्शन मिले। डिस्टिंक्शन का मतलब है कि आपके सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा नंबर होने चाहिए। जब आप ये माइलस्टोन अचीव कर लो, उसके बाद आपका जो मास्टर्स का ही सुपरवाइज़र होता है उनके साथ आपने अपना एक बहुत अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करनी है ताकि फ्यूचर में आपको हेल्प आउट वो कर सकें। और उसके बाद आप अपने सुपरवाइज़र को ये चीज़ कम्युनिकेट करते हो कि मुझे फर्दर PhD में भी मेरा इंटरेस्ट है, और उसके बाद आपके जो सुपरवाइज़र होते हैं, because they are acting as your academic reference, तो बहुत ज़्यादा वो आपको हेल्प आउट भी कर सकते हैं और उनके रेफरेंस की बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है। जब आप अपनी ही यूनिवर्सिटी में या UK में किसी और यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन अप्लाई करते हो, आपकी मास्टर्स की डिग्री में डिस्टिंक्शन होती है थीसिस के अंदर और एक बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग आपका एकेडमिक रेफरेंस साथ में लगा होता है, तो ये सारी चीज़ें मिलकर आपके जो आपकी एडमिशन एप्लीकेशन होती है उसके ऊपर बहुत अच्छा पॉजिटिव इम्पैक्ट डालती हैं। ठीक है, मेरे पास ये सब चीज़ें थी because मैंने मास्टर्स UK से किया, मेरी मेरे थीसिस के अंदर डिस्टिंक्शन थी और मेरा अपने सुपरवाइज़र के साथ बहुत अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप था, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा इन चीज़ों की वजह से बोनस पॉइंट्स मैं समझती हूँ कि मिले थे। और दूसरा, मैं यूनिवर्सिटी की रिसर्च थीम से वाकिफ़ थी, मुझे सारा प्रोसीजर पता था कि जीसीयू के अंदर रिसर्च का क्या कल्चर है, कैसा काम कराते हैं, तो I was a bit easier to adjust and you know I knew a lot of things. तो इस वजह से मुझे आसानी हुई थी अपने इंटरव्यू के अंदर भी, मुझे बहुत सारी चीज़ों का पहले से पता था और uh, मुझे आराम से एडमिशन मिल गया था। बट इसका हरगिज़ भी ये मतलब नहीं है कि आपका uh, जो है वो प्रपोजल अच्छा नहीं होना चाहिए या आप कोई थोड़ा सा अपना मतलब काम की क्वालिटी को आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये मैं आपको एड ऑन बेनिफिट्स बता रही हूँ कि UK की डिग्री पढ़ने का, मास्टर्स यहाँ से करने का आपके PhD के ऊपर क्या एडेड बेनिफिट आपको मिलता है। बाकी आपका प्रपोजल बिल्कुल अच्छा होना चाहिए क्योंकि रिगार्डलेस आपका क्या बैकग्राउंड है, आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो या नहीं हो, पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है। जिस वक्त मैंने स्टूडेंटशिप अप्लाई की थी तो मैं हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स के अंदर से हमें सिर्फ पाँच को उन्होंने सेलेक्ट किया था उस टाइम पर PhD Scholarships देने के लिए, जिसमें से एक मैं भी थी लकीली। तो ये कि बहुत कंपेटिटिव होता है, तो प्रेफर आप यही करें कि आप UK से मास्टर्स करें, उसके बाद आप PhD का सोचें। अगर आप डायरेक्ट इंडिया पाकिस्तान से PhD अप्लाई करना चाहते हो तो उसके अंदर आपकी रिसर्च प्रोफाइल बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, एटलीस्ट दो अच्छे रैंकिंग के जर्नल्स के अंदर आपके पेपर्स होने चाहिए या फिर एक जर्नल पेपर और एक कॉन्फ्रेंस पेपर आपके पास होना चाहिए पब्लिश्ड, तभी आपको वो कंसिडर करते हैं as a good candidate. Otherwise it is very very competitive. खाली रिसर्च प्रपोजल की बेस पर, सिंपल मास्टर्स के बाद रिसर्च प्रपोजल की बेस पर आपको UK में एडमिशन PhD के लिए स्पेशली स्कॉलरशिप मिलना इज़ वेरी वेरी टफ अगर आप UK के बाहर से करते हो। मैंने मास्टर्स यहाँ से किया था, but then I went back Pakistan और मैंने वहाँ से अपना PhD का सारा प्रोसीजर किया था। दोबारा से मैं PhD में एडमिशन लेकर आई थी, but still I had that degree और एक्सपीरियंस जो कि मेरे पास था।
Scholarships जो हैं वो यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट के ऊपर आते हैं। तीन तरह की बेसिकली इसके अंदर फंडिंग होती है। एक होती है यूनिवर्सिटी Funded PhDs, एक होते हैं एक्सटर्नल फंडिंग PhDs और एक होते हैं आपके, अगर आपका एम्प्लॉयर आपको सपोर्ट कर रहा है, जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते हो, अगर वहां से आपको फंडिंग मिल जाती है तो वो भी एक फंडिंग की कैटेगरी हो, हो सकती है। मेरा जो स्कॉलरशिप है वो यूनिवर्सिटी फंडेड है, जीसीयू स्पॉन्सर्ड है, तो मुझे फंडिंग यूनिवर्सिटी से मिली थी। एक्सटर्नल फंडिंग में जितने भी आपके जैसे कॉमनवेल्थ का होता है, ठीक है, और, और जो बड़े बड़े जो अच्छे स्कॉलरशिप्स आते हैं यहाँ पर, शेवनिंग स्कॉलरशिप होता है, वो वाले सारे स्कॉलरशिप्स एक्सटर्नल में कवर हो जाते हैं क्योंकि वो एक थर्ड पार्टी है जो कि आपको फंडिंग प्रोवाइड करती है to study in European country, specially UK। और उसके बाद तीसरे नंबर पर आ जाता है कि अगर आप कहीं पर इंटर्नशिप कर रहे हो या पहले से आप रिसर्च के हवाले से किसी इंस्टीट्यूट के साथ कनेक्टेड हो और अगर वो आपको स्पॉन्सर करते हैं तो एक फंडिंग का तरीका वो भी है। तो ये तीनों तरह की फंडिंग्स के ऊपर आपने नज़र रखनी होती है। यूनिवर्सिटी फंडिंग्स और एक्सटर्नल फंडिंग्स जो हैं वो आपको बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहां से पता चल जाता है, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट्स पर भी आते हैं स्कॉलरशिप्स और find P H D dot com एक वेबसाइट है, वहाँ भी बहुत सारे स्कॉलरशिप्स आते हैं PhD के लिए ख़ास तौर पर, तो वहाँ से भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। और स्कॉलरशिप्स जो होते हैं वो डिफरेंट कैटेगरीज के होते हैं। बाज़ ऐसे होते हैं जो सिर्फ ट्यूशन फ़ी आपकी कवर करते हैं, बाकी आपने अपना लिविंग एक्सपेंस वगैरह सारा खुद पे करना होता है। बाज़ ऐसे होते हैं जो आपकी tuition fee plus living expenses को कवर करते हैं, तो वो सबसे बेस्ट है अगर आपको ऐसा कोई मिल जाए, because living expenses भी उसमें आपको यूनिवर्सिटी पे करती है हर महीने आपका स्टाइपेंड, जिसकी मदद से आप जो है अपना अच्छे से मैनेज कर पाते हो और आपको फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो क्योंकि मेरा इंटरनेशनल मैं स्टूडेंट थी और उन्हें पता था, मैंने उन्हें ये चीज़ कम्युनिकेट की थी अपने इंटरव्यू के अंदर कि मेरे साथ एक टॉडलर है, मेरी बेटी है छोटी वन एंड हाफ ईयर्स की, तो उन्होंने मुझे uh, मेरे सारे रिसर्च प्रपोजल और मेरे प्रीवियस रिसर्च के एक्सपीरियंस को देखते हुए they offered me an enhanced international scholarship, यानी कि प्रीवियसली जो मेरा स्कॉलरशिप था उसमें मेरी सारी ट्यूशन फ़ी कवर हो रही थी और एक बहुत छोटी सी अमाउंट 200-300 पाउंड मेरे पास बच रहा था फॉर मंथली एक्सपेंसेस, जो कि मेरे ओरिजिनल स्कॉलरशिप में था। But based on my scenarios and my previous experience, university ने मुझे इन्हांस्ड स्कॉलरशिप ऑफर किया जिसके अंदर उन्होंने मुझे extra grant the for my living expenses, और ताकि मुझे जो है वो किसी किस्म की परेशानी ना फेस करनी पड़े और मैं अपनी स्टडी पर फोकस कर सकूं। तो अगर आप में पोटेंशियल होता है और आप कर पाते हो चीज़ों को, आप उन्हें ये शो कर पाते हो कि मैं एक अच्छा कैंडिडेट हूँ, मेरे पास रेलेवेंट एक्सपीरियंस भी है, रेलेवेंट नॉलेज भी है, तो वो आपको हर तरीके से अकोमोडेट करते हैं। यहाँ पर PhDs को प्रॉपर ऑफिस दिया जाता है, लैपटॉप देती हैं यूनिवर्सिटीज़, आपको हर फैसिलिटी प्रोवाइड करती हैं।
हर तरीके से जिस तरह से भी आपको हेल्प आउट वो कर सकती हूँ। तो आपका बेसिकली बहुत आप आराम से अपना PhD कर पाते हो यहाँ पर विदाउट एनी टेंशन सिर्फ आपको पढ़ना होता है, फोकस करना होता है एंड that's it. तो I hope कि इनिशियल जितने भी आप लोगों के सवाल थे फंडिंग से रिलेटेड, एडमिशन अप्लाई करने से रिलेटेड, वो सारे मैंने इसमें कवर करने की कोशिश की है। और आप में से जो भी लोग हैं जिनके PhD के बारे में फर्दर कोई सवालात हैं वो मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी कि अब वीक में एक वीडियो ख़ास तौर पर PhD वालों के लिए ज़रूर अपलोड करूं, क्योंकि बहुत ज़्यादा मुझे इसकी डिमांड भी आ रही है और क्वेश्चंस भी बहुत आते हैं। तो आपने मुझे ज़रूर बताना है, कमेंट्स भी करने हैं ताकि फर्दर मुझे पता लगे आप क्या क्या चीज़ें जानना चाहते हैं PhD Scholarships और पढ़ाई के बारे में यहाँ पर। तो मैं ज़रूर हफ्ते में एक वीडियो PhD के ऊपर भी ज़रूर अपलोड किया करूँगी। Do like, subscribe and share this video. अपना बहुत सा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.